आप देख रहे हैं नेशन लाइन हर पल आपके साथ करने के बाद उन्हें ग्रफतार किया जिसके बाद पुलिस पकड़े गए आरोपियों के खिलाफ कारवाही करते होने जेल भेज रही थी इस दौरान आरोपियों के परीजन उन्हें सिविल लाइन थाने पहुचकर अपने बच्चों को निर्दोश बताते हुए थाने पर जम कर हंगामा किया परीजनों का आरोप है कि पुलिस के द्वारा उनके बेटों को मुबाइल चोरी मामले में गिरफतार किया गया लेकिन थाने लाकर उनके हाथ में तमंचे रखकर पुलिस ने उनको लुटेरा दिखाते हुए तस्वीर खिचवाई है करोगा करूगा तो मैं डर के मारे अपने बच्चे को हाज़िक करने आई आप मुझसा बोलते ही कि ऐसा है, बच्चे को अगर तुम हाजर कर दोगी, मुबाल दिलबाद होगी, तो मैं बच्चे को गुना खम कर दूगा, मैं उसको तुमाई साती छोड़ दूगा, मुबाल ले लूँगा, और या ला कि आज वारे बच्चे को तीन दिस तो भरता है, आज अगर जी छोड़ाता हैं अगर जी छोड़ा जागा तो हमारे तुमाज बच्चे किसके उपर घांगे, इनोंने हम इतनी बड़ी सजा दिये, और जहीं है, और बच्चों के हाथ तो कमंटे रख दिये, तो हमारे भी बात योगी तेक पुझाईगा है, इसनी एक हमारे देखे थाना सिविल लाइन छेतर में पिछले कई दिनों से मोबाइल छिनेती पर शिने घटना घटित हो रही थी, वीती रात सब्सक्राइब लगबग तीन बजे किला रोड पर थाना सिविल लाइन पूलिस ने चार लुटेरे और एक मोबाइल खेजने वाले खेज़दा पर कुल पांच लोगों ग्रिफतार किया गया है, इनके नाम मोहित सुलेजा, सोनू, अमित यादाव, उपकार कश्यप और जुबेर, जुबेर मोबाइल खेजने वाला है, बाकी ये चार लोग मोबाइल लूटने वाले हैं, इनके सिस्टी फुटेज का अधार पर इनकी पहचान हुई है, और इनके पास से पांच मोबाइल लूट के बरामद हुए हैं, दिनांक 33 को वादिया अनोस जहां पुत्री इद मुबारिक अली, ये सुल्तान होगल्स होस्टल में रहती है, इसके मोबाइल छीना गयता होपो का, महा पर सिस्टी फुटेज लगे थे, प इसके पास प्रियाब साक्स है, इनकी सिस्टी फुटेज भी है, घटनासल के पास की, और आज इनको न्याले में पेश क्या जा रहा है, इनके पास से दो मोटर साइकल जो गटना में परियोग हुई है, छे अदद मोबाइल, चार सीमपी, ये बरामद हुए है,